शिव भक्तों के लिए यह पहेली अनसुलझी है कि उनके माता पिता कौन थे, उनका जन्म कैसे हुआ, और इस सवाल का जवाब कोई शास्त्र सही नहीं दे पाते। पुराणों में उनके माता पिता को लेकर कई मतभेद हैं। वेदों में भगवान को निरंकार ही बताया जाता है। भगवान शिव को कई और नामों से जाना और पुकारा जाता है, जैसे कि भोलेनाथ, महादेव, शंभू, शंकर, महेश, रुद्र, नीलकंठ इत्यादि। साथ ही साथ तंत्र साधना में शिव जी को भैरव के नाम से पुकारा जाता है। भगवान शिव हिंदू धर्म के प्रमुख देवताओं में से एक हैं। भगवान शिव के बारे में तो सभी जानते हैं, शिव जी के भक्तों को उनके बारे में सारी जानकारी होगी, लेकिन इनके माता पिता के बारे में शायद आपको नहीं पता होगा। जैसा कि आप जानते हैं, भगवान शिव जी की अर्धांगिनी यानी देवी शक्ति का दूसरा नाम माता पार्वती है। भगवान शिव के दो पुत्र कार्तिकेय और गणेश हैं और एक पुत्री अशोक सुंदरी है। शिव जी ने अपने ही शरीर से देवी शक्ति की सृष्टि एवं रचना की, इसी वजह से वो उनके अंग से कभी अलग होने वाली नहीं थी। देवी शक्ति को पार्वती के रूप में जाना गया और भगवान शिव को अर्धनारीश्वर के रूप में। महापुराण के अनुसार भगवान शिव के पिता के ऊपर भी एक कथा वर्णित है। देवी महापुराण के अनुसार एक बार जब नारद जी ने अपने पिता ब्रह्मा जी से सवाल किया कि इस सृष्टि का निर्माण किसने किया और आप त्रिदेवों को किसने जन्म दिया, तो ब्रह्मा जी ने नारद जी से त्रिदेवों के जन्म की गाथा का वर्णन करते हुए बताया था कि देवी दुर्गा और शिव स्वरूप ब्रह्मा के योग से ब्रह्मा, विष्णु और महेश की उत्पत्ति हुई है। इसका यह अर्थ हुआ है कि दुर्गा ही माता है और ब्रह्म यानी काल सदाशिव पिता हैं। एक बार श्री ब्रह्मा जी और विष्णु जी की इस बात पर लड़ाई हो गई तो ब्रह्मा जी ने कहा, मैं तुम्हारा पिता हूँ क्योंकि यह सृष्टि मुझसे उत्पन्न हुई है, मैं प्रजापिता हूँ। इस पर विष्णु जी ने उत्तर दिया कि नहीं, मैं प्रजापिता हूँ, तुम मेरी नाभि कमल से उत्पन्न हुए हो। यह बहस चल ही रही थी तभी सदाशिव ने विष्णु जी और ब्रह्मा जी के बीच आकर कहा कि मैंने तुमको जगत की उत्पत्ति और स्थिति रूपी दो कार्य दिए हैं, इसी प्रकार मैंने शंकर और रुद्र को दो कार्य संहार और तिरोगति दिए हैं। मुझे वेदों में ब्रह्म कहा है, मेरे पांच मुख है। एक मुख से अकार अ, दूसरे मुख से उकार उ, तीसरे मुख से मुकार म, चौथे मुख से बिंदु तथा पांचवें मुख से नाद शब्द प्रकट हुए हैं। उन्हीं पांच अवयवों से एकीभूत होकर एक अक्षर ओम उ बना है। यही मेरा मूल मंत्र है। इस प्रकार उपरोक्त शिव महापुराण के प्रकरण से सिद्ध हुआ कि शिवजी की माता श्री दुर्गा देवी अष्टंगी देवी हैं और पिता सदाशिव अर्थात काल ब्रह्म है। वैसे शिव जी के बारे में तो यही कहा जाता है कि शिव की नहीं कोई शुरुआत है और ना ही कोई अंत।